हम स्टार्ट करने लगे हैं हेक्सोकाइनेज और ग्लूकोकाइनेज का डिफरेंस ठीक है, यहाँ पे हम हेक्सोकाइनेज लिख रहे हैं, हमें सबको पता है कि हेक्सोकाइनेज में वन टू और थ्री आते हैं, ठीक है, और ग्लूकोकाइनेज हमारा हेक्सोकाइनेज फोर को ही कहते हैं ग्लूकोकाइनेज। अब हमने इनको डिफर करना है। सबसे पहला डिफरेंस था, ये मोस्ट टिश्यूज में था, ठीक है, अच्छा, और इसने कहाँ पे होना था, लिवर में, पेंक्रियाटिक बीटा सेल्स में, उसके अलावा हाइपोथैलेमिक न्यूरॉन्स में। सबसे पहला लोकेशन का डिफरेंस आ गया ना। दूसरा हमने डिफरेंस डिस्कस करना है वो है माइकेलिक कांस्टेंट का। माइकेलिक कांस्टेंट जो है इसका लो होना है कि इसने थोड़ी सी भी ग्लूकोज आई है ना उसको भी फौरन जाके बाइंड कर जाना है, और इसकी जिसका माइकेलिक कांस्टेंट लो है तो इसका मतलब इसकी एफिनिटी ग्लूकोज के लिए उतनी ही ज्यादा है। जिसका इसका माइकेलिक कांस्टेंट बहुत हाई है तो इसका मतलब ये बहुत नखरे वाला है, इसने थोड़ी सी ग्लूकोज को तो लिफ्ट ही नहीं करानी, उसको बाइंड ही नहीं करना जब तक इसका थ्रेशोल्ड नहीं रीच करता, ठीक है। ये थ्रेशोल्ड का वेट करेगा कि उस लेवल तक ग्लूकोज का लेवल पहुंचे, फिर जाके इसने क्या करना है, उसको बाइंड करना है, उसको फॉस्फोराइलेट करना है, ठीक है। ये हो गया हमारा सेकेंड डिफरेंस। थर्ड डिफरेंस पे हम आते हैं, वो है हमारा वी अफिनिटी का। अफिनिटी मैंने बता दिया है, उसको हम सेपरेटली भी एक पॉइंट बना सकते हैं, तो हम यहाँ पे उसको भी बना रहे हैं। अफिनिटी में क्या है कि इसकी अफिनिटी ग्लूकोज के लिए काफी ज्यादा है और इसकी अफिनिटी ग्लूकोज के लिए लो है। और एक चौथा और डिफरेंस, इसको हम इरेज कर लेते हैं। तीन डिफरेंसेस की बात कर ली हमने, अब चौथे डिफरेंस पे हम आ रहे हैं। ये देखो, फोर्थ डिफरेंस हमारे पास आता है इसका, जो हेक्सोकाइनेज वन टू और थ्री होते हैं ना, ये आपके पास ग्लूकोज के अलावा बाकी जो आपकी शुगर्स होती हैं, सेवरल हेक्सोजेस, ठीक है, अदर हेक्सोजेस जिसमें माल्टोज हो सकता है, ठीक है, फ्रक्टोज वगैरह, उनको भी, उनके साथ भी बाइंड करके उनको भी फॉस्फोराइलेट कर सकता है। लेकिन जो ग्लूकोकाइनेज है ये स्पेसिफिक है फॉर ग्लूकोज के लिए ही, ये बाकी शुगर्स को मुंह नहीं लगाएगा, उनको लिफ्ट नहीं कराएगा, ठीक है, स्पेसिफिसिटी है इसकी। उसके बाद इसकी जो है ना वी मैक्स, वी मैक्स की बात करनी है नेक्स्ट पॉइंट में, ठीक है। जो आपका हेक्सोकाइनेज है ना, इसकी वी मैक्स होती है लो, यानी बाइंड इसने फौरन से कर जाना है, थोड़ी सी ग्लूकोज आई है उसके साथ बाइंड कर गया, लेकिन अगर ग्लूकोज की कंसंट्रेशन इंक्रीज हो रही है, इसने क्या करना है कि जितनी की सेल को जरूरत है ना उतनी के सिर्फ इसने ऑक्सीजन को फॉस्फोराइलेट करना है, फालतू की जो ग्लूकोज आई है ना, मतलब बहुत ज्यादा अगर आ गई है तो इसने जितनी की सेल को जरूरत है ना उतनी को फॉस्फोरिलेट कर देना है, बाकी को नहीं मुंह लगाना। इसने कहना है कि भाई मेरी कैपेसिटी इतनी है, मेरी वी मैक्स इतनी है, मैंने सिर्फ जो मेरी सेल की जरूरत है उस जरूरत के तहत उतनी ग्लूकोज को फॉस्फोरिलेट करना है। मैं पागल हूँ कि मैं अपनी जो फॉस्फेट ग्रुप्स हैं उनको फालतू में बाइंड करती जाऊँ जिनकी जिस ग्लूकोज की मुझे जरूरत भी नहीं है, जिसको ग्लाइकोलाइसिस के जरिए तोड़ने की जरूरत भी नहीं है। जितनी की ग्लूकोज मुझे चाहिए होगी मैं उतनी को ही फॉस्फोरिलेट करूंगा, बाकी को नहीं करूंगा। लेकिन ये जो ग्लूकोकाइनेज है ये शुरू में तो नखरे दिखा रहा था कि जल्दी बाइंड नहीं कर रहा था, लेकिन अगर बॉडी के अंदर, ब्लड के अंदर कंसंट्रेशन बहुत ज्यादा हो गई ग्लूकोज को, तो ये उस बहुत बड़ी हुई ग्लूकोज को भी संभाल जाएगा। इसने संभालने वाला काम नहीं करना, संभालने वाला काम किसने करना है आपका? इसने करना है, ग्लूकोकाइनेज ने। थोड़ी कंसंट्रेशन पे काम नहीं किया, लेकिन अगर बढ़ गई है ना तो जितनी मर्जी बढ़ गई है उसने उसको कंट्रोल करने की पूरी कोशिश करनी है। तो ये इसका फर्क है, इसका वी मैक्स ज्यादा है। ठीक हो गया। उसके बाद हमारी चौथी बात, पांचवी बात हम करने लगे हैं, इसको हम रिमूव कर रहे हैं। ठीक हो गया, चार बातें हो गई हमारी। उसके बाद हम नेक्स्ट जो बात करें ना, वो उसकी बात करें इनहिबिशन की, कि कौन सी चीज है जो इसको इनहिबिट करेगी। इनका प्रोडक्ट जो है हेक्सोकाइनेज क्या करता है, इसका प्रोडक्ट क्या बनता है, ग्लूकोज सिक्स फॉस्फेट होता है। ग्लूकोज सिक्स फॉस्फेट मैंने आपको बताया ना कि जितनी सेल को जरूरत है उतनी करेगा। अगर ग्लूकोज सिक्स फॉस्फेट ज्यादा बन गया है, मजीद उसको जरूरत नहीं है ग्लूकोज सिक्स फॉस्फेट बनाने की, तो वो ग्लूकोज सिक्स फॉस्फेट ही जाके हेक्सोकाइनेज को इनहिबिट कर देगा कि भाई बस करो, मुझे और ये ग्लूकोज सिक्स फॉस्फेट बनाने की जरूरत नहीं है, सेल की नीड पूरी हो चुकी है, इतनी जो जितनी ग्लूकोज फॉस्फेट सिक्स फॉस्फेट बन चुकी है ना, इतनी सेल को जरूरत है, अब तुम भाई अपना काम करो, यहाँ से निकलो, मुझे नहीं चाहिए, तुम्हारी जरूरत ही नहीं है। अच्छा, लेकिन जो ग्लूकोकाइनेज है वो इससे इनहिबिट नहीं होता, उसका इनहिबिटरी प्रोसेस थोड़ा सा इससे डिफरेंट है, वो फ्रक्टोज सिक्स फॉस्फेट से इनहिबिट होता है। डिफरेंस तो आ गया ना, ये मैं आपको बताऊंगी फ्रक्टोज सिक्स फॉस्फेट से कैसे होता है, ये आगे रेगुलेशन में है। अच्छा, अभी सिर्फ इतना देख लो कि ये डिफर कैसे कर रहे हैं। उसके बाद नेक्स्ट इसकी पॉइंट है स्पेसिफिसिटी का, स्पेक्ट्रम का। ठीक है, सबस्ट्रेट स्पेसिफिसिटी मैंने आपको बता दिया कि ग्लूकोज के अलावा अदर हेक्सोसेस को भी बाइंड करता है, तो इसकी स्पेसिफिसिटी क्या हुई या स्पेक्ट्रम क्या हुआ इसका, ब्रॉड हुआ, स्पेसिफिसिटी इसकी ब्रॉड है, इसकी नैरो है। ठीक है, उसके बाद एक और चीज कि इसकी अगर क्लिनिकल सिग्निफिकेंस की बात कर रहे हैं हम इसकी, क्लिनिकली अगर इसकी डेफिशिएंसी हो जाए हेक्सोकाइनेज की तो उस बंदे को ये डेफिशिएंसी हीमोलिटिक अनीमिया करा सकती है, ठीक है। और इसके अंदर जो बंदे डायबिटीज मेलाइटस होता है जिन बंदों को, ठीक है, उन बंदों के अंदर इसकी लेस एक्टिविटी होती है, एक्टिविटी लो हो जाती है। अच्छा, मैं इसके ना अभी एक और बात भी बताऊंगी कि बीटा सेल वगैरह में क्या काम करता है और ये ग्लूकोज सेंसर के तौर पे कैसे काम करता है, वो हम अभी डिस्कस करते हैं। एक बार दोनों को कंपैरिजन में हम देख रहे हैं ना, तो ये बातें एक बार नोट कर लो। उसके बाद एक और बात है कि बायोलॉजिकल सिग्निफिकेंस, ठीक है, ये क्लिनिकल सिग्निफिकेंस हो गई। अब हम नेक्स्ट आ रहे हैं इसकी बायोलॉजिकल सिग्निफिकेंस। उसमें क्या है कि इसने करना है सेल के अंदर जो सेल के अंदर जो ग्लूकोज आ चुकी है उसकी कंसंट्रेशन को मेंटेन करना है, ठीक है। लेकिन इसने जो ग्लूकोकाइनेज है, इसने ब्लड के अंदर जो शुगर का लेवल है ना उसको मेंटेन करना है, ब्लड शुगर लेवल को, ठीक है, वो भी मैं आपको बताती हूँ, उसको मेंटेन करना है, ठीक है। ये इनके थोड़े से ब्लड शुगर कंसंट्रेशन है उसको मेंटेन करना है इसने इसने सेल के अंदर उसकी कंसंट्रेशन को मेंटेन करना है। ये हमने डिफरेंसेस इसके देख लिए। हाँ जी, हेक्सोकाइनेज में क्या होता है कि इसकी डेफिशिएंसी हीमोलिटिक एनीमिया करा देती है, और जो ग्लूकोकाइनेज है उसमें क्या होता है कि जो डायबिटीज मेलाइटिस के पेशेंट होते हैं ना उनके अंदर ग्लूकोकाइनेज की एक्टिविटी लो हो जाती है। मैं आपको बताती हूँ अभी इसका ना, ग्लूकोकाइनेज की थोड़ी सी स्पेसिफिसिटीज हैं जो कि डिफर करती हैं ना, उनको हम सेपरेटली डिस्कस करने लगे हैं। जो ग्लूकोकाइनेज होता है ना, ये हमें पता है तीन जगह पे होता है। पेंक्रियाटिक बीटा सेल में होता है। पेंक्रियाटिक बीटा सेल में इसका काम क्या होता है, ये ग्लूकोज सेंसर के तौर पे काम करता है, ठीक है। बीटा सेल का काम क्या होता है, इन्होंने बनानी होती है इंसुलिन, ठीक हो गया। अब इंसुलिन बनानी है तो अगर थोड़ी सी ग्लूकोज आई है जरा सी, तो इंसुलिन इतनी सी ग्लूकोज पे तो नहीं ना बन जाएगी। इसने तब तक वेट करना है इस सेंसर ने जब तक ग्लूकोज का लेवल थ्रेशोल्ड तक पहुंच नहीं जाता। समझ लो इसका थ्रेशोल्ड है कि टेन ग्लूकोज के मॉलिक्यूल आएंगे, फिर मैं बीटा सेल से इंसुलिन की सिक्रीशन स्टार्ट करवाऊंगा। तो ये जब तक टेन तक नहीं पहुंचेंगे ग्लूकोज, तब तक बीटा सेल से इंसुलिन की रिलीज इसने नहीं करानी। तो इसका मतलब इसने क्या करना है, ग्लूकोज के सेंसर के तौर पे काम करना है कि ये थ्रेशोल्ड डिटरमिन कर सके कि किस लेवल पे आके मैंने बीटा सेल से इंसुलिन का रिलीज करवाना है, ठीक है। ये काम हो गया इसका पेंक्रियाटिक बीटा सेल में। उसके बाद दूसरा काम, दूसरी चीज पे आते हैं। जो आपके हाइपोथैलेमिक न्यूरॉन होते हैं ना, एक मिनट, दूसरा काम हम, हम पढ़ा था इसका हाइपोथैलेमिक न्यूरॉन्स में होते हैं, ठीक है। हाइपोथैलेमिक न्यूरॉन में क्या करते हैं, वहां पे भी ये ग्लूकोज के सेंसर के तौर पे ही काम करते हैं, ग्लूकोज का लेवल डिटेक्ट करते हैं, ठीक है। उसके अलावा वहां पे ना ये जो एड्रीनर्जिक रिस्पॉन्स होता है ना हाइपोग्लाइसीमिया का, अब देखो अब अगर ग्लूकोज का सेंसर के तौर पे काम कर रहे हैं ना, अगर ग्लूकोज का लेवल कम है, ठीक है, तो इन्होंने क्या करना है, हाइपोथैलेमिक न्यूरॉन्स में है ना ये, तो इन्होंने एड्रीनर्जिक रिस्पॉन्स डेवलप करा देना है, ठीक है, कि बॉडी के अंदर ग्लूकोज की कमी है तो इन हाइपोथैलेमिक न्यूरॉन ने एड्रीनर्जिक रिस्पॉन्स की स्टिमुलेशन करा देनी है, ठीक है। ये इसका काम होता है इन the hypothalamic neuron. तीसरा इसका काम आता है लिवर के अंदर। लिवर के अंदर इसने क्या करना है, इसने ग्लूकोज की phosphorylation को फैसिलिटेट करना है in case of hyperglycaemia. Hypoglycaemia की कंडीशन में किसने काम किया, हाइपोथैलेमिक न्यूरॉन ने। तीसरी जगह जहां पे ये होता है वो लिवर होता है। लिवर के अंदर आपको पता है पोर्टल ब्लड आता है। अगर किसी बंदे को डायबिटीज मेलाइटस है, ठीक है, उसके अंदर इंसुलिन बन नहीं रही, तो क्या हो रहा है कि उस बंदे के अंदर हाइपरग्लाइसीमिया हो रहा है, हाइपरग्लाइसीमिया हो रहा है, बहुत ज्यादा इसके अंदर ग्लूकोज है। तो अब लिवर जाके, लिवर के पास अग, अब अगर इतनी ज्यादा ग्लूकोज वाला ब्लड पोर्टल सर्कुलेशन से लिवर के पास जा रहा है, तो लिवर क्या करेगा कि उसको फौरन से ग्लूकोज को फॉस्फोराइलेट करना शुरू कर देगा, ठीक है, ताकि हम इसको किसी काम में ला सके, इसको, इसका लेवल किसी हद तक तो हम थोड़ा कम करें ना, सेल्स में ले जा ले जाके, ठीक है। ये इसका रिस्पॉन्स होता है in in response to hyperglycaemia, liver का रिस्पॉन्स होता है, ठीक है। इस तरह हेक्सोकाइनेज को और ग्लूकोकाइनेज के हमने इफेक्ट या उनके डिफरेंसेस हमने नोटिस कर लिए। हाँ जी, ग्लूकोकाइनेज का अ, एक मिनट, मैं आपको वही तो अभी मैं बता के हटी हूँ, ये देखो अभी और से देखना। हाइपोथैलेमिक न्यूरॉन्स है ना आपके, हाइपोथैलेमिक न्यूरॉन्स ने आपका एड्रीनर्जिक रिस्पॉन्स क्रिएट करवाना होता है। एड्रीनर्जिक रिस्पॉन्स फाइट और फ्लाइट, मतलब अगर किसी बंदे को हाइपोग्लाइसीमिया हो गया है, ठीक है, ग्लूकोज की कमी हो गई है, ठीक है, तो उस कंडीशन में हाइपोथैलेमिक न्यूरॉन्स के अंदर ये जो ग्लूकोकाइनेज है ये एज अ सेंसर काम करता है, वो डिटेक्ट करता है इस बंदे के अंदर ग्लूकोज की कमी हो गई है, ठीक है, ग्लूकोज कम है, तो उस कंडीशन में हाइपोग्लाइसीमिया उस कंडीशन में भी हो सकता है ना, फियर वगैरह की कंडीशन में भी, तो इसने एड्रीनर्जिक रिस्पॉन्स क्रिएट करा देना है, ठीक है, ये इसका काम होता है हाइपोथैलेमिक न्यूरॉन में। ठीक हो गया।
एपिनेफ्रीन वाला रिस्पॉन्स है। एपिनेफ्रीन का जो काम होता है ना फाइट एंड फ्लाइट उस उस टाइप का रिस्पॉन्स होता है। उसने हर चीज को बढ़ा देना है, ग्लूकोज के लेवल को राइज करने की कोशिश करनी है, ठीक है। इस तरह के रिस्पॉन्सेज, क्विक रिस्पॉन्सेज बॉडी के अंदर, कि बॉडी के अंदर ग्लूकोज की कमी हो गई है, इसको किसी किसी तरह पूरा करो, एड्रीनर्जिक रिस्पॉन्स, ठीक है। थोड़ा आइडिया है इसका? एड्रीनर्जिक्स पढ़ा है, एपिनेफ्रीन वगैरह का आइडिया है थोड़ा बहुत? ये आपको फार्मा में पता चलेगा जब आप आगे चलोगे ना। तो ये आप अभी ये बात रख लो, फियर, फाइट और फ्लाइट रिस्पॉन्स, उसके अंदर जो आपके पास चाहिए होता है ना फॉरन से मैकेनिज्म, ठीक है, वो वाला मैकेनिज्म होता है आपका एड्रीनर्जिक, फॉरन से रिस्पॉन्स जो होता है फियर वगैरह वाला, उस कंडीशन में ग्लूकोज का लेवल डाउन हो जाता है ना, तो उसको थोड़ा सा अप करने के लिए, लेवल पे लाने के लिए तो एड्रीनर्जिक रिस्पॉन्स चाहिए होता है। हाइपोथैलेमिक न्यूरॉन्स ने ये काम करना है, अगर बॉडी के अंदर इसका लेवल लो हो गया है तो उसको थोड़ा सा राइज करने की कोशिश करनी है, और अगर बहुत ज्यादा हो गया तो लिवर ने रिएक्ट करना है। हाँ जी।